नमस्कार दोस्तों, Yoga Mantra पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज बात करते हैं जिन लोगों के हाथ और पैर तो दुबले हैं, पूरा शरीर दुबला है, लेकिन उनके पेट में फैट जमा हो गया है, उनका पेट जो है दिन पे दिन बाहर निकलता जाता है, क्योंकि आजकल जंक फूड लोग ज़्यादा खाते हैं, जिसके कारण कि पेट में चर्बी एक्स्ट्रा जमा हो जाती है और बहुत कोशिशों के बाद भी वो घटती नहीं है। तो आज हम जानेंगे कि कौन से ऐसे देसी नुस्खे यानी कि घरेलू नुस्खे यूज करके हम अपना पेट का चर्बी या पेट का फैट कम कर सकते हैं। तो आइए हम जानते हैं कि वो कौन से नुस्खे हैं जिन्हें कि हम करके अपना पेट का फैट कम कर सकते हैं। इसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंच सके और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक भी कर दें। तो सबसे पहले नंबर वन, हमें आंवले का जूस का सेवन करना चाहिए, क्योंकि आंवला जो है फाइबर से भरपूर होता है। आंवले में बहुत सारे गुण होते हैं, लोग बोलते हैं एक आंवले में बत्तीस गुण होते हैं। तो आंवला जो होता है बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, हमारे पेट को स्ट्रांग बनाता है, हमारे पाचन को स्ट्रांग बनाता है, जिसके कारण कि हमारा जब पाचन सही रहता है तो हमारे पेट के आसपास की जो चर्बी जमा होती है वो धीरे-धीरे पिघलने लगती है। तो आंवले का जूस जो है हमारे पेट की चर्बी घटाने में हमारी बहुत मदद करता है। या तो आप आंवले का जूस पी सकते हैं, आंवले का मुरब्बा खा सकते हैं, आंवले को आप किसी भी रूप में खा सकते हैं, आंवले की चटनी खाएं। आंवला हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। आपका पेट का फैट तो घटेगा ही घटेगा, साथ में आपकी स्किन भी अच्छी होगी और बाल की सेहत भी अच्छी होगी। तो ये आंवला हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। तो इसका आप जूस या मुरब्बा कुछ भी सेवन कर सकते हैं। नंबर दो, मेथी दाना। मेथी दाना भी, मेथी के दाने जो होते हैं फाइबर से भरपूर होते हैं। इसको अपनी डाइट में शामिल करेंगे तो भी हमारे पेट के लिए बहुत ही अच्छे हैं और ये हमारे पेट की चर्बी घटाने में हमारी मदद करते हैं। तो रात में यदि एक गिलास पानी में हम एक चम्मच मेथी दाना भिगो देते हैं और सुबह उस पानी को गुनगुना करके छान के पी जाते हैं और डेली यदि हम उसको पीने लगते हैं तो देखेंगे दिन पे दिन हमारे पेट की चर्बी जो है पिघलने लगेगी और हमारा पेट का जो फैट है वो कम हो जाएगा। और नंबर तीन, नींबू का रस। नींबू भी हमारे मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाता है, तो जिसके कारण कि हमारे पेट के आसपास की जो चर्बी है, जो फैट जमा होता है वो पिघलने लगता है। तो रोज डेली सुबह गुनगुने पानी में आधा नींबू का रस, एक चम्मच शहद डाल के यदि हम पीते हैं तो वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है, हमारा फैट घटाने में हमारी मदद करता है। और यदि शहद आप नहीं डालना चाहते हैं तो सिर्फ नींबू का रस और गुनगुना पानी भी ले सकते हैं। ये हमारे पेट के फैट को घटाने में हमारी मदद करता है और साथ-साथ में हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाता है, क्योंकि नींबू में विटामिन सी की भरपूर मात्रा पाई जाती है।
और नंबर फोर्थ है अजवाइन। अजवाइन भी हमारे पेट के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है, हमारे पाचन के लिए बहुत ही बेहतर अजवाइन है। अजवाइन का यदि हम प्रयोग अपने खाने में ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं तो हमारा पाचन तंत्र बिल्कुल ही अच्छा रहता है, हम जो भी खाते हैं आराम से पच जाता है और पाचन तंत्र भी स्ट्रांग होता है। और अजवाइन को यदि हम तीन गिलास पानी में दो चम्मच अजवाइन को डाल देते हैं और उसको इतना पकाते हैं कि दो गिलास पानी बचे, उसको हम सुबह और शाम, यानी कि शाम को खाना खाने के बाद एक गिलास पी लेना है। खाना खाने के तुरंत बाद नहीं पीना है, कम से कम एक घंटे बाद आपको पीना है। आप आधा गिलास ही पी लीजिए, अगर आपको ज़्यादा है तो आप उस तीन गिलास को एक गिलास रहने दीजिए, जितना गाढ़ा हो जाएगा। तो आप आधा गिलास शाम को पी लीजिए खाना खाने के बाद और सुबह के समय उठने के बाद खाली पेट आधा गिलास पी लीजिए। यदि आप डेली इसको भी पीने लगेंगे तो देखेंगे कि आपकी जो फैट के आसपास की चर्बी है वो घटने लगेगी और आपका पेट धीरे धीरे अंदर जाने लगेगा। तो ये सारे नुस्खे हैं जिन्हें कि आप अपना सकते हैं। इसके साथ साथ में अप, आपको अपनी डाइट का भी ख्याल रखना पड़ेगा, पौष्टिक भोजन लेना पड़ेगा, हेल्दी भोजन लेना पड़ेगा, अपने डाइट में फल को और हरी सब्जियों को ज़्यादा शामिल करना होगा और मैदा या रिफाइन जैसी, चीनी जैसी चीज़ों को छोड़ना होगा, क्योंकि ये सब जो मैदा होती है, शुगर होती है और रिफाइन होता है, ये हमारे फैट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। तो इन चीज़ों का त्याग करना होगा, फाइबर से भरपूर भोजन लेना होगा। यदि आप इन सारी चीज़ों का ध्यान रखेंगे, जंक फ़ूड तो बिल्कुल ही नहीं खाना होगा। और जब आप इन सारी बातों का ध्यान रखेंगे और ये सारे टिप्स अपनाएँगे तो देखेंगे कि आपका पेट का जो फैट है वो धीरे धीरे घटने लगेगा। तो आप ये सारी नुस्खे अपनाइए और निरोग रहिए और स्वस्थ रहिए। और यदि हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और अपने मित्रों को शेयर करें, कमेंट करके बताएँ कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा है, या ये इन सारे नुस्खों को अपनाने के बाद आप कमेंट करें कि आपको हमारे वीडियो से क्या फ़ायदा मिला है।